नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी आज की वीडियो में। देखिए, आप मुझे classplus पर कंटेंट बनाते हुए काफी टाइम से देख रहे हैं और जब भी हम कंटेंट की बात करते हैं तो जनरली लोग बात करते हैं कि कंटेंट कैसे बनाया जाए, लाइटिंग कैसे रखी जाए, माइक कैसे रखा जाए, ये सब बातें। और हमने भी आपको वो सब तो बताया, लेकिन एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट भी है जो आपको उसके बारे में भी हमने बताया। मैं तो बस इंट्रो के लिए बोल रहा हूँ, ठीक है। हमने बता रखा आपको seo के बारे में कि कोई भी वीडियो जो आप, कोई भी बंदा जो आपकी वीडियो तक पहुंचना चाहता है, जैसे कि let's say अगर आप बनाते हो मैथमेटिक्स के बारे में वीडियो 12th class, तो कोई सर्च करेगा यूट्यूब पे, गूगल पे आके, तो आपका वीडियो सबसे ऊपर आए। इसे इंश्योर करता है एक प्रोसेस जिसे कहते हैं search engine optimization, ठीक है। तो ये बहुत जरूरी होता है, बाकी सारी मेहनत भी जरूरी होती है, लेकिन ये भी बहुत जरूरी होता है। लेकिन अगर आप मतलब देखिए, इसको ऐसे देखिए कि आपने माल बना के रख दिया गोदाम में, अब अगर वो जाएगा नहीं बाहर, यानी कि बढ़िया छोले भटूरे बना के आपने दुकान में रख दिए, लेकिन अगर कोई खाने ही नहीं आएगा तो पॉइंट क्या है छोले भटूरे टेस्टी होने का, है ना। तो आप समझ गए छोले भटूरे के एग्जाम्पल से। तो बस हम इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानेंगे इस वीडियो में तीन ऐसे टूल्स जिनसे हम कर सकते हैं बढ़िया seo। मेरा नाम है सीए सुमित मेहता और ये है classplus का यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, seo करने का पहला तरीका, अब सबसे पहले तो समझ लेते हैं कि ये seo है क्या। अंग्रेजी के तीन शब्दों के अलावा इसका क्या मतलब होता है, एसेंशियली क्या चीज है ये, ठीक है। search engine optimization मतलब सर्च जो लोग करते हैं, यानी कि जनता की जो आवाज है, जनता जिस तरह का कंटेंट चाहती है वही सर्च करती है। आपको वो पता चल जाएगा उन कीवर्ड्स को जब आप अपने कंटेंट में डालोगे तो वो जैसे ही वो कीवर्ड सर्च करेंगे तो सबसे पहले किसकी वीडियो दिखेगी, किसकी वीडियो दिखेगी, समझ गए ना, आप ही की दिखेगी और किसकी दिखेगी यार। तो बढ़िया कंटेंट भी हो गया, search engine optimization भी कर दिया, और अब बढ़िया जो है मोनेटाइजेशन से पैसे ही पैसे आएंगे, मजा आ जाएगा, ठीक है। तो यही हम अलग अलग टूल से करना सीखेंगे कि कैसे अलग अलग टूल से आप कर सकते हो। सबसे पहले जो टूल हम बात कर रहे हैं उसका नाम ही है answer the public, क्योंकि हम seo में क्या कर रहे हैं, answer the public, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग पे चला देता हूँ, रिकॉर्ड एंटायर स्क्रीन, ठीक है। अब देखिए ये कुछ ऐसा दिखता है। मैं आपको पहले दिखा देता हूँ कि answerthepublic.com पर जाएंगे आप, सर्च के अंदर आप जाके सर्च कर लीजिए कोई भी टॉपिक। आप अगर बनाते हैं स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कोर्सेज या स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट बनाते हैं, ठीक है, तो ये आपने स्टॉक मार्केट सर्च किया, इंडिया भी लिख देता हूँ यार, NSE BSE सब लिख दिया। इंडिया की स्पेलिंग में आई जो है छोटा, ये हमें बिल्कुल कतई मंजूर नहीं, ठीक है। फिर सर्च कर दिया, ये देखिए, आप देख सकते हो की इंडिकेटर्स के अंदर जो हाईली सर्च है ना, उसका जो कलर है वो थोड़ा डार्क है और फिर थोड़ा लाइट होता रहता है, ठीक है। ये अभी लोड हो रहा है। अब अगर आप नीचे जाके देखते हो ना तो आपको दिखता है कि यहाँ पे सर्च वॉल्यूम जो है किसकी ज़्यादा है किसकी कम है। यहाँ पे देख रहे हो stock market trading time in India and NSE and BSE, इसका सर्च वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है। और अगर आप नीचे जाते हो तो आपको रिलेटेड वर्ड्स भी आपको दिख जाते हैं, 5 रिलेटेड, इससे रिलेटेड जो सर्च फ्रेजेस कह लीजिए, सर्च टैग्स कह लीजिए, वो आपको दिख रहे हैं। और इसमें सबसे ज़्यादा जो सर्च वॉल्यूम है इसकी है, stock market today India BSE NSE live, ठीक है। अब ये तो हमने जो है थोड़ा स्पेसिफिक सर्च हो गया, अब इसको थोड़ा जेनरिक लेते हैं। मतलब जेनरिक मतलब स्टॉक मार्केट अगर हम लिखें सिर्फ, यानी कि अगर एक वर्ड से अगर हम जाएं तो कितने किस तरीके के रिजल्ट्स हमें दिखेंगे, हम यहाँ पे देखते हैं। थोड़ा लोड हो रहा है, हम थोड़ा रुकते हैं क्योंकि ये जो है हमारे टी आ गया आ गया आ गया। ये देखिए, जैसे हमने एक थोड़ा जेनरिक वर्ड यूज़ किया स्टॉक मार्केट, उसके अंदर हमें बहुत सारे आपको यहाँ पे सर्च रिजल्ट्स दिख गए। और हर एक चीज़ के अंदर देखिए जो हु से रिलेटेड सर्चेज हैं वो आप देख सकते हो, ये सारे हु से रिलेटेड है। और इसके अंदर आप देख सकते हो ये एक इंक्रीजिंग ऑर्डर में है। जैसे पहला जो है सबसे डार्क है, यानी कि सबसे ज़्यादा यही सर्च किया जाता है, फिर उसके बाद थोड़ा कम, फिर उसके बाद थोड़ा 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 थोड़ा। तो ये हु वाले सर्चेज में आपको क्लैरिटी आ गई। फिर आप वाई में गए तो वाई में भी देखिए, why stock market is down was the most searched, why stock market is down today is the second next most searched, and फिर उसके बाद उससे अगला, फिर उससे अगला, फिर उससे अगला, ऐसे हर तरीके का आप यहाँ पे सर्च रिजल्ट का देख सकते हो क्वांटम की कितना सर्च हुआ है, कितना ज़्यादा सर्च होता है, कौन सा टैग सबसे ज़्यादा सर्च होता है, कौन से क्वेश्चन सबसे ज़्यादा सर्च होते हैं। और इस तरीके से आपको मिलेगा जवाब कि आपका वीडियो भी किस बारे में होना चाहिए, क्या उसका Title होना चाहिए, क्या उसके साथ टैग्स होने चाहिए। तो ये था answerthepublic.com का एक एग्जाम्पल, एक टूल जिसको आप यूज करके अपना seo बढ़िया कर सकते हो। तो अब हमारा जो दूसरा टूल है उसका नाम है चैट, नहीं नहीं नहीं, seo gpt। आपको क्या लगा था वही वाला ना? नहीं, वो नहीं है, ये दूसरा GPT है। ये भी बहुत बढ़िया है, जैसे चैट जीपीटी बहुत बढ़िया है। तो इससे क्या होगा, आपके हर तरीके के कंटेंट का, हर तरीके का कंटेंट मतलब यूट्यूब हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, लिंक्डइन हो गया, कहीं पे भी हो गया, कोई भी कंटेंट का आप seo इसके थ्रू कर सकते हो। कुछ भी नहीं करना आपको, सिंपल। जैसे सबसे पहले मैं बता देता हूँ, आप let's see जी, और ये इडली का कुछ आ गया है हमारे यहाँ पे, शोभिक जी इसको सर्च कर रहे थे, पर सबसे पहले मैं रिकॉर्डिंग पे लगा देता हूँ इसे।
ठीक है, आएगा। देखिए ये SEO vendor आ गया ना, यही है हमारा seo gpt और बहुत बढ़िया चीज़ है। आप देखिए इस पे जो पहला रिजल्ट आएगा आपका, इसका वेब एड्रेस ये है। जैसे इस पे जाओगे आपको लॉगिन करना है, साइन अप करना है। साइन अप करने के बाद आपको कुछ ऐसा मंजर दिखेगा। अब आपको किस तरीके का जो है Title देखना है, किस तरीके का कंटेंट से रिलेटेड आपको Title या फिर seo करना है। यहाँ पे देखिए आप कैटेगरी चूज कर सकते हैं, exciting title, interesting title, trending title, clickbait title. Let's say हम क्लिक बेट Title चूज करते हैं और गो कर देते हैं। आगे जाके आपको कीवर्ड्स डालने हैं। Let's say अगर आप अगेन स्टॉक मार्केट के बारे में सर्च कर रहे हैं, स्टॉक मार्केट के बारे में कंटेंट बना रहे हैं, तो वही लिख देते हैं। ब्रांड ऑप्शनल है, URL भी ऑप्शनल है। यहाँ पे words auto variation 1, clickbait title हमने सेलेक्ट किया हुआ है और यहाँ पे मैं इसको राइट it कर देता हूँ। ये देखिए, unlock the hidden secrets to dominating stock market. ठीक है, ये एक तरीके का Title आ गया जिसको आप अपनी वीडियोस में यूज कर सकते हो, जिसका seo यानी कि search engine optimization बढ़िया होगा। ऐसे बहुत सारे और भी हैं। ठीक है, यहाँ पे इसको जब आप ये देखिए, यहाँ पे इसमें अगर हम राइट अगेन करने को इसको कहें तो ये क्या लिखता है वो भी देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए वेरिएशन एक था, अगर हम इसको और वेरिएशन के साथ सेलेक्ट करेंगे और दोबारा से राइट it पे क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हो कि इसमें अलग अलग वेरिएशन, अभी हमें एक ही दिख रहा था, यहाँ पे ये देखिए ये अलग अलग वेरिएशंस हमें यहाँ पे दिख गए। तो इस तरीके से आप seo gpt यानी कि seovendor.co पे जाके आराम से अपने वीडियोस के लिए, अपने लिंक्डइन पोस्ट, इंस्टाग्राम पोस्ट, हर तरह के पोस्ट के लिए seo यहाँ से कर सकते हो। यहाँ तक कि आपकी वेबसाइट भी गूगल रिजल्ट्स में सबसे ऊपर आए, इस तरह का अगर आप seo करना चाहते हो तो वो भी इससे आसानी से हो जाता है। तो बस देर किस बात की है, SEO vendor पे जाइए और कर दीजिए सारा काम। ठीक है, अब हम चलते हैं हमारे तीसरे टूल पे। ऑलराइट दोस्तों, अब हम आ गए हमारे तीसरे टूल पर जिससे हम सीखेंगे करना seo। तो देखिए इसका नाम है frase.io। अरे यार ये तो सब कुछ राइमिंग हो गया है, कोई बात नहीं, बढ़िया बात है। ठीक है, इसको आप क्या करना है, आप गूगल करिए frase.io, जो भी पहला रिजल्ट आएगा उसको सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद जैसे ये स्क्रीन आप देख पा रहे हो, ठीक है, इसमें क्या होगा, आपको लॉगिन करने के लिए कहेगा, साइन अप करने के लिए कहेगा। तो जैसे ही आप साइन अप करेंगे तो आपसे कुछ बेसिक सी डिटेल पूछेगा, आपका नाम, आप क्या करते हो, किस लिए ये यूज़ करना चाहते हो, आपका बिजनेस है, आपकी एजेंसी है, जो भी है, आप इसमें आंसर कर दीजिए, उससे कुछ खास ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला। खैर वो सब करने के बाद आपको ये स्क्रीन नजर आएगी। इसके अंदर आप क्रिएट न्यू डॉक्यूमेंट पे जाइए, SEO workflow पे जाइए, फिर उसके बाद अपनी क्वेरी सर्च कीजिए। Let's say मैं यहाँ पे अपनी कंट्री तो पहले इंडिया ही सेलेक्ट कर लूँ और लैंग्वेज जो चाहे आप सेलेक्ट कर दीजिए और उसके बाद सर्च कर दीजिए क्वेरी। जैसे कि मैं सर्च कर देता हूँ Do SEO on YouTube video related to stock market. इसको मैं क्रिएट डॉक्यूमेंट पे क्लिक कर देता हूं और ये देख रहे हो कि ये डॉक्यूमेंट क्रिएट हो रहा है। ठीक है, स्टार्ट, अभी हम एम्प्टी पेज से नहीं शुरू करेंगे, हम यहाँ पे स्टार्ट राइटिंग विद एआई से करते हैं। यहाँ पे अगेन हम यहाँ पे यही लिखते हैं। ये देख रहे हो आप, जैसे हमने सर्च किया SEO on video related to stock market, तो ये रिजल्ट निकल के आ गया। ऐसे ही हम दूसरा करके देखते हैं, SEO on video related to let's say cooking. ये हम यहाँ पे माउस पे क्लिक करते हैं और हम देख सकते हैं इसका रिजल्ट। आपको पूरा आंसर यहाँ पे फॉर्म होके दिख जाएगा और आपकी seo स्ट्रैटेजी बनकर तैयार हो जाएगी। देखिए Title आ चुका है, इंट्रोडक्शन क्या होना चाहिए, क्या आप उसके अंदर कैसे कीवर्ड रिसर्च कर सकते हो, कैसे Thumbnail लगा सकते हो, पूरा मतलब इसके अंदर देखिए ये टूल जो है बिल्कुल अलग से निकल कर आ रहा है क्योंकि इसने हर एक स्ट्रैटेजी के बारे में अच्छे से आपको एक्सप्लेन कर दिया कि कैसे कैसे करना है। देखिए पहले आप थॉरो कीवर्ड रिसर्च करिए, कैसे कर सकते हैं वो भी इसने बता दिया है। ठीक है, टूल्स भी बता दिए हैं कि सेमरश पे जाके कर सकते हैं, गूगल कीवर्ड प्लानर पे जाके कर सकते हैं। फिर नीचे आते हैं, ऑप्टिमाइज करिए वीडियो Title और Description को, वो कैसे रख सकते हैं वो भी इसने बता दिया है। फिर उसके बाद आते हैं हम अपने थर्ड, एंगेजिंग Thumbnail बनाइए, ठीक है, वो कैसे बना सकते हैं वो भी इसने थोड़ा बहुत बता दिया आपको, टूल्स भी बता दिए। तो इस तरीके से कि आपको क्या क्या लिखना भी चाहिए Thumbnail पे वो भी आप देख सकते हो। देखो यहाँ पे टैग्स कौन से यूज करो, कैप्शनिंग में seo कैसे बूस्ट होगा, वो सब चीजें आपको पूरा डिटेल में यहाँ पे मिल जाती है। और इससे आप ये सारी इंस्ट्रक्शंस फॉलो करोगे तो आपकी हर एक वीडियो, चाहे वो वीडियो कुछ भी हो, चाहे आप एसएससी पढ़ाते हो या स्टॉक्स पढ़ाते हो या फिर कुछ भी पढ़ाते हो, उससे रिलेटेड seo रिसर्च आप इस प्लेटफॉर्म पर जाकर खुद कर सकते हो। तो ये थे हमारे तीन टूल्स गाइस जो हमने देखे, जिनसे हमने जाना कि कैसे आप seo में आगे अगला कदम ले सकते हैं। I hope कि आपको सब कुछ समझ में आया होगा। अगर कुछ नहीं समझ में आया तो नीचे क्वेश्चन लिखिए, कमेंट में हमें बताइए, हम आपके सारे सवालों का जवाब देने के लिए तत्पर हैं। ये है तो मैं चलता हूं, आपसे मिलूंगा अगली वीडियो में। मेरा नाम है सीए सुमित मेहता, बाकी सब फर्स्ट क्लास है।